समांगी मिश्रण है लोहा, कांसा, 24 कैरेट सोना, ऑक्सीजन। मिश्रण में जब अव्ययी कणों का वितरण समान हो तो उसे समांगी मिश्रण तथा वितरण असमान हो तो उसे विषमांगी मिश्रण कहा जाता है। तो ऑप्शन में कांसा सही होगा, कांसा समांगी मिश्रण है। विषमांगी मिश्रण है शुद्ध जल, कंक्रीट, नमक का जल में विलयन, चूना। कंक्रीट में हम सीमेंट मिलाते हैं, गिट्टी मिलाते हैं, रेत मिलाते हैं, तो अलग-अलग प्रकार के अव्ययी कणों को हम मिला रहे हैं, इसलिए कंक्रीट इसका सही जवाब होगा। विषमांगी मिश्रण कंक्रीट है। ऑक्सीजन है तत्व, यौगिक, समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण। तो ऑक्सीजन एलिमेंट है, तत्व है। शक्कर है तत्व, यौगिक, समांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण। तो शक्कर एक प्रकार का यौगिक है। टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है नमक का पानी में विलयन, स्टार्च विलयन, खाने के सोडे का विलयन, सिरका। स्टार्च विलयन टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है। शुद्ध पदार्थ नहीं है बर्फ, लोहा, पारा और दूध। तो शुद्ध पदार्थ दूध नहीं है।